हेलो हाय व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? होप आप लोग अच्छे होंगे, खुश होंगे, अपनी अपनी लाइफ में हैप्पी होंगे और हेल्दी होंगे। यहाँ पे इतना अंधकार अंधकार क्यों नज़र आ रहा है? देखिए, ये एक कलेक्टिव जनरल रीडिंग है जिसमें हम देखने की कोशिश करेंगे कि कैंडल वैक्स रीडिंग करूँगी वैसे मैं, जिसमें हम देखने की कोशिश करेंगे क्या मैसेज हमें मिलते हैं करियर से रिलेटेड और लव लाइफ से रिलेटेड, ठीक है? आपकी मतलब करंट टाइम में क्या होने वाला है, कैसा चल रहा है, क्या जो भी देखने की कोशिश करते हैं, ठीक है? सबसे पहले जो मुझे इंडिकेशन मिली है यहाँ पे, जो मैं आपको बताना चाहूँगी, सबसे पहले मुझे एक मैसेज मिल रहा है कि कुछ आपकी लाइफ में ना जैसे एक जैसे चीज़ें रुक सी गई हैं, आपको ऐसे लग रहा है जैसे चीज़ें रुक सी गई हैं, जैसे फ्रीज़ होना, जैसे मान लो अगर आपके इमोशंस हैं किसी को लेके तो वो भी फ्रीज़ हो रहे हैं, ठीक है? और अगर आप किसी के लिए ये रीडिंग देख रहे हैं तो उसके इमोशंस भी, मतलब कहने का मतलब कि कुछ चीज़ें उसके दिल दिमाग में हैं लेकिन वो बाहर नहीं आ पा रही, या फिर आपको फील नहीं हो रही, ठीक है? देखिए यहाँ पे बर्ड्स बन रहा है, तो बर्ड्स जो मुझे दिखाता है, यहाँ पे मुझे जो मैसेज मिल रहा है बर्ड को देख के, इन्फिनिटी, वाओ। देखिए आप किसी डिवाइन कनेक्शन में, यहाँ पे मुझे टेम्परेंस का कार्ड नज़र आ रहा है। चाहे मैं आपकी लव लाइफ देखूँ, चाहे मैं आपकी करियर लाइफ देखूँ, एक बैलेंस तो आ रहा है। अगर फ्यूचर देखा जाए तो एक बैलेंस आ रहा है। बैलेंस का मतलब क्या होता है कि जैसा आप चाह रहे हैं वैसी सिचुएशन। अगर आप जैसे मान लो करियर में आप चाह रहे हैं कि किसी चीज़ को पाना, किसी मुकाम को पाना, किसी पोस्ट को पाना, तो वो आपको मिल जाएगी। या फिर कई बार क्या होता है कि एक जैसे कहते हैं ना, एक जैसे मैंने पहले ही आपको बोला कि आपको कुछ ऐसा लग रहा है जैसे चीज़ें रुकी हुई हैं, तो वहाँ पे एक मूवमेंट आती मैं देख रही हूँ। मतलब अगर कोई काम किसी काफ़ी टाइम से जो चीज़ रुकी हुई है, वहाँ पे आप देखेंगे कि वहाँ पे जो है चीज़ें बेटरमेंट की तरफ चली जाएंगी आगे। मतलब ज़्यादा टाइम नहीं है, छः एक दिन, मतलब इस एक हफ्ते में, ठीक है, आपको चीज़ें जो है बेटर होती नज़र आ रही हैं, चाहे वो करियर में चाहे वो लव लाइफ में। अच्छा जी, लेकिन अगर प्रेजेंट देखा जाए ना, करंटली करंटली आपको ऐसा लग रहा है कि जैसे एक चीज़ें मूवमेंट नहीं कर रही अभी अभी इस दौरान। मतलब हो सकता है अगर आप किसी इंसान को लेके देख रहे हैं तो वो जो है अपने आप को काफ़ी एक स्टबन सा बिहेव करना, ठीक है? और मैसेज दें डिवाइन मुझे मेरे व्यू, मेरे व्यूअर्स के लिए, जो भी यहाँ रीडिंग तक पहुँचा है उनके लिए मैसेज दें। देखिए यहाँ पे दो जगह मून बन रहा है, ठीक है? और मून भी एलिप्स वाला है, ठीक है? तो हो सकता है कि बाय लक आपकी लाइफ में किसी के लिए यहाँ पे सिक्स नंबर बहुत सिग्निफिकेंट हो सकता है, किसी के लिए यहाँ पे एट नंबर सिग्निफिकेंट है। किसी का हो सकता है जैसे अभी अभी उनके जो होरोस्कोप में देखा जाए तो जैसे शनि का प्रभाव अभी जैसे ख़त्म, जैसे होता है ना कि साठ से ती या ढाई ढाई वो चल रहा होता है, तो वो कोई ख़त्म होने वाला है वो टाइम जो है, ठीक है। हो सकता है इन दिनों में आपको थोड़ा सा थोड़ा सा ज़्यादा पहले से क्रूशियल लग रहा हो समा, मतलब ऐसे लग रहा हो कि ये टाइम बीत नहीं रहा है, ये टाइम बीतना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे मैं किसी के होरोस्कोप में देख रही हूँ कि जैसे मून की प्लेसमेंट के कारण, या फिर जैसे अभी अभी ये शरद पूर्णिमा गई है फुल, तो मतलब एक ऐसा टाइम है जहाँ पे या तो बिल्कुल जैसे आ, सामने वाले की तरफ से बिल्कुल एक इमोशनली जो है क्लोज ऑफ जैसे होता है ना रिलेशनशिप में, मैं देख रही हूँ कि आपको सामने से ऐसा लग रहा है, और कईयों के केसेस में ऐसा लग रहा है कि ओवरफ्लोइंग इमोशंस है, ठीक है, मतलब या तो ज़्यादा या कम, ऐसे ऐसे वाली सिचुएशन है, या तो बहुत ज़्यादा ओवरफ्लोइंग, ओवरवेलमिंग जैसे कहते हैं ना, वेलमिंग, ओवरवेलमिंग, या फिर बिल्कुल ही मतलब कोल्ड, बिल्कुल ही बायकाट जैसे कहते हैं ना कि बिल्कुल कोई बात ही नहीं हो रही, इस टाइप की सिचुएशन है। कुछ के केसेस में मुझे ऐसे भी नज़र आ रहा है जैसे लव लाइफ में कि है तो आपका डिवाइन कनेक्शन। देखो मैं आपको एक चीज़ बताऊँ, क्योंकि पहले भी मुझे इन्फिनिटी का साइन यहाँ पे मुझे एंजल के काफ़ी बने हैं, एंजल बन रहे हैं, दो बार बने हैं, मून बना है यहाँ पे। देखो चंद्रमा का आपकी लाइफ में बहुत रोल है, आपको कोई रिचुअल करना चाहिए, जैसे जैसे भी अगर पूर्णिमा वगैरह आती है उस दिन आपको अपने, जैसे आपने अगर मान लो अपना कोई स्टोन वगैरह पहनना है तो उसको एनर्जाइज करें, उसको चंद्रमा की रोशनी में रखें, या इस टाइप से होते हैं काफ़ी सारे जो फुल मून पे करने होते हैं, या कुछ लोगों के लिए सिग्निफिकेंट है कि कोई इस तरह पूर्णिमा वगैरह का व्रत रखते हैं या उनको रखना चाहिए, इस तरह का आ रहा है, ठीक है, या किसी ने बताया है तो रखना चाहिए, ठीक है।
इन्फिनिटी एंजल्स, मुझे यहाँ पे एक चीज़ ये नज़र आ रही कि कुछ जो है आपके एंसेस्टर्स के द्वारा या आपके एंजल के द्वारा आपके करियर के लिए, स्पेशली ऑफ your career. अब कई लोग यहाँ पे बीच में बोलेंगे जी कर, love reading career life career reading लग रही है, तो इसीलिए मैंने जो टाइटल है वो करियर और लव रीडिंग दोनों ही रखा है, ठीक है, क्योंकि आपको दोनों ही अच्छी बनानी है और उसी के लिए ही आपको मैसेज चाहिए। तो यहाँ पे ये नज़र आया है मुझे, देखो बीच में वो बात आई ना तो मैं डिस्टर्ब हो गई कि यहाँ मैं ये बताना चाह रही थी आपको कि एंजल्स आपके जो हैं वो आपको कुछ ना कुछ सिंक्रॉन ऐसी सिंक्रोनिसिटीज़ या कुछ ऐसा बता रहे हैं कि कुछ ना कुछ जो है आपकी, जैसे अमावस्या वाले दिन आपको कुछ दान वगैरह करना चाहिए। जब न्यू मून आता है ना, न्यू मून पे आपको जो है अमावस्या, मैं हिंदी में बोलूँगी, आप देखिए अमावस्या को क्या कहते हैं इंग्लिश में, ठीक है। तो उस टाइम पे आपको कुछ अपने पूर्वजों का, जैसे ही, क्योंकि देखो मैंने पूर्वजों का नाम लेना शुरू किया ना तो यहाँ पे ब्लैक ब्लैक स्पॉट्स आने लग पड़े कैंडल की जो वैक्स गिर रही है उसमें, ठीक है। तो आपको ज़रूर कुछ ना कुछ, मतलब उनका सपोर्ट लेना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आपको करियर में अपने आगे जाना है तो आपको ज़रूर कुछ ना कुछ अमावस्या वाले दिन कोई दान पुण्य, कोई नाम जप, कोई उनके लिए जो भी आपको जहाँ से भी गाइड हो, मुझे तो इतना नहीं पता क्योंकि मैं इतनी अच्छी कोई एस्ट्रोलॉजर नहीं हूँ। हाँ, न्यूमरोलॉजी और ये वैक्स रीडिंग और ये टारो वगैरह इसकी नॉलेज है मुझे। देखो एक चीज़ मैं आपको बताऊं, कुदरत ने जो चीज़ आपको पहुंचानी होती है ना, किसी न किसी के मैसेज के थ्रू आप तक पहुंच जाती है। अब आपने उस पर खाली सुन के रख दिया और कुछ एप्लीकेबल नहीं करा तो वो एक, देखो ना, अब वाइट हो गई। अब मैं और बातें कर रही हूँ, जब मैंने एंसेस्टर्स और पूर्वजों की बातें करनी शुरू की तभी ये ब्लैक ब्लैक स्पॉट्स गिरे हैं, ठीक है जी। और बताइए भगवान जी मेरे व्यूअर्स के लिए उनकी लव लाइफ से रिलेटेड क्या हो रहा है। देखिए लव लव लाइफ से रिलेटेड मैंने बोला ना कि कोई आ, मतलब जैसे एक क्लोज ऑफ, एक अगर इमोशंस हैं तो इमोशंस जैसे जम गए हैं, मतलब जैसे फीलिंग्स हैं लेकिन जम गई हैं अभी कुछ चीज़ के लिए। जैसे होता है ना कि प्रायोरिटी पे ये चीज़ है, हो सकता है आपके पार्टनर इस टाइम जो है काफ़ी क्लोज ऑफ हैं, हो सकता है उनकी प्रायोरिटी पे कोई और चीज़ है, चाहे उनकी फैमिली है, चाहे चाहे कुछ भी है, चाहे उनका बिजनेस है। यहाँ पे एट ऑफ पेंटिकल का कार्ड मुझे नज़र आया, तो हो सकता है आपका पार्टनर अपने काम में बहुत ज़्यादा बिजी है, या एक मैसेज ये भी मिल रहा है कि अगर आपके मन में इस इंसान के लिए डाउट्स आ रहे हैं, ठीक है, तो ये इंसान जो है, अगर आप, ये कोई न्यू न्यू इंसान भी हो सकता है, या इंसान या ही या शी जो भी, ये कोई न्यू भी आपकी लाइफ में हो सकता है जहाँ पे आपको लग रहा है कि क्या चाहता है ये इंसान, आपको एक एक इंटेरोगेटिव साइन है कि जहाँ पे आप सोच रहे हैं कि क्या चाहता है ये इंसान, ठीक है। तो एक चीज़ मैं बता दूँ, यहाँ एट ऑफ पेंटिकल, ये इंसान इस रिश्ते पे काम करना चाहता है, ओरिएंटेड है, ऐसा नहीं है कि हाँ भाई आपको कुछ और कहता है और होता कुछ और है, ऐसा नहीं है। ओके, थ्री नंबर सिग्निफिकेंट है, सिक्स नंबर सिग्निफिकेंट है, एट नंबर सिग्निफिकेंट है। हो सकता है ये एंजल्स नंबर आपको दिख भी रहे हैं इन दिनों, थ्री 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 या फिर सिक्स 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 या फिर एट एट एट, ठीक है। तो आप इनके जो मीनिंग है वो गूगल में सर्च कर लें, क्योंकि अलग-अलग एंजल, वैसे तो एंजल नंबर आपको तभी दिखते हैं या तो आप कुछ ऐसा टाइम फेस कर रहे हैं जहाँ पे आपका जो मनोबल है, आपका जो मॉरल है, वो कहीं ना कहीं आपकी जो एक अंदर की जो जैसे कहते हैं ना सहन शक्ति, वो कहीं ना कहीं जवाब दे रही है या आप बहुत ज़्यादा दुखी हैं, तो आपको एंजल नंबर इसलिए दिखते हैं कि सपोर्टिव एंजल्स, जो डिवाइन यूनिवर्स किसी तरह से आपको ये बताना चाह रही है कि वो आपके प्रोटेक्शन में है, आप खुद को अकेला मत समझें, ठीक है जी। और एंजल नंबर दिखने का मतलब ये होता है कि कई बार आपको उसी टाइम ही जो है बहुत ज़्यादा आप, जैसे आपकी टॉलरेंस पावर ख़त्म हो रही है, आपको लग रहा है कि भाई कब तक मैं सहन करूं या क्या, तो इसलिए वो एंजल नंबर दिखते हैं आपको कि अब जो ये टाइम है जो आपको बहुत ज़्यादा जो है स्ट्रगल वाला लग रहा है। देखो यहाँ पे कितना ये क्या बना हुआ है, यहाँ पे मुझे सी नज़र आ रहा है, सी। हो सकता है इन दिनों आप कुछ ऐसा, क्योंकि चैरियट का कार्ड भी मुझे दिखा है, तो आप हो सकता है ट्रैवल किया हो जहाँ पे सी हो, मतलब समुद्र जिसको कहते हैं, समुद्र देखने आप गए हों, या हो सकता है जिनके लिए सिग्निफिकेंट है वो समुद्र के पास रहते हो आप लोग। कुछ लोग मुझे देख रहे हैं जो पास में समुद्र है, तो आपको मुझे ये एक मैसेज मिल रहा है कि आपको अपनी हीलिंग करनी है वहाँ पे। जैसे अगर आपके आसपास समुद्र है या जहाँ जहाँ आप उनके किनारे पे जाके आप मेडिटेशन करें, आप हील करें खुद को, आप उसकी लहरों को देखें, आप हील होंगे। ये मुझे मैसेज मिल रहा है। और बताएं भगवान जी। देखो यहाँ पे मैं एक डर और एक इनसिक्योरिटी देख रही हूँ। शायद आपने कहीं कुछ इन्वेस्ट किया है करियर में, जहाँ पे आपको इनसिक्योरिटी हो रही है कि आपके लिए ये बेनिफिशियल रहेगा या नहीं रहेगा, ठीक है। लेकिन मैं आपको बता दूं, जहाँ पे भी आपने इन्वेस्ट किया है, यहाँ पे जो एक डिवाइन जो मुझे ये गाइड कर रही है कि बेनिफिशियल ही रहेगा, ठीक है। तो आप ज़्यादा चिंता ना करें, ठीक है जी।
फोर ऑफ पेंटाकल्स, इसका मतलब क्या होता है? देखो, एक इंसान जिस चीज़, जो चीज़ उसको बहुत ज़्यादा प्रिय है, तो लव लाइफ में अगर हम देखें तो आपको लगता है कि आप के साथ आप थोड़े इस मामले में कंजूस हैं। आपको लगता है कि आपको लगता है कि जो चीज़ आपकी है वो कहीं किसी और की ना हो जाए, ठीक है, चाहे वो पैसा है चाहे वो प्यार है, ठीक है। तो ये एक तरह का डर, वो इनसिक्योरिटी आप फील कर रहे हैं, मैं आपको वो बताना चाह रही हूँ, ठीक है। मैं किसी को कंजूस या माइनर या ऐसे कुछ नहीं कहना चाह रही, मैं ये कहना चाह रही हूँ कि वो चीज़ आपके अंदर है, मतलब आपको अपनी चीज़ों के खोने का डर यहाँ पे मुझे नज़र आ रहा है। ओके, देखिए मैंने बहुत कम देखा है आज जो है कैंडल पूरी तरह बर्न हो रही है। पहले भी जब मैंने एकदम रीडिंग ही बनाने लगी तो मुझे लगा कि जबकि लाइट जल रही है यहाँ पे कमरे में, लेकिन मुझे अंधकार अंधकार लग रहा है। तो कोई यहाँ पे है जो काफ़ी बीमार है, मतलब हेल्थ जो है काफ़ी हेल्थ से रिलेटेड, जो बहुत ही एक तरह से नाउमीदी वाली, जैसे कहते हैं ना, नाउमीदी वाली सिचुएशन बनी हुई है। देखो जैसे ही मैंने बोला ऐसे ही एकदम से लाइट जो है बर्न होने लग पड़ी और यहाँ पे कैंडल एक ही जगह देखो कैसे ये बना हुआ है। मतलब वो इंसान लिटरली वो इंसान जो है रो रहा है कोई। तो यहाँ पे हो सकता है तीन चार दिन पहले आप लोग रोए हैं या एक दो दिन पहले। हेल्थ का ही कोई इशू नज़र आ रहा है और जो काफ़ी टाइम से ना, जैसे एक होता है ना कि अभी ख़राब हुआ है, नहीं, वो आपकी लाइफ में थोड़ा टाइम हो गया उसको चलते उस इशू को, और वो दोबारा से जो है आपको उस प्रॉब्लम से जैसे एक डर सा बना हुआ है, ठीक है। मतलब आपको लग रहा है कि काफ़ी टाइम से लटक रही है ये चीज़ें। हो सकता है आपको जैसे कोई ऑपरेशन या कुछ ऐसा बोला है उसके लिए डॉक्टर ने मतलब प्रिस्क्राइब किया है जिसको आप डिले कर रहे हैं, जिसको आपको लग रहा है कि आपको जैसे कि कई लोग होते हैं ना थोड़े स्टबर्न होते हैं कि नहीं मुझे नहीं कराना ऑपरेशन, तो आपको ऐसा नहीं करना है, आपको कराना है। और कुछ लोगों का ऐसा कुछ हुआ है सिजेरियन या कुछ भी, पता नहीं क्या मुझे मैसेज क्यों मिल रहा है ये वाला सिजेरियन वाला, तो हेल्थ इश्यूज नज़र आ रहे हैं मुझे, जैसे रिकवरी होने में टाइम लग रहा है ऐसे इस टाइप से। और बताएँ भगवान जी। अब यहाँ पे कई लोग कहेंगे नहीं आप लव लाइफ के ऊपर करंट एनर्जी के ऊपर बनाओ। भैया करंट एनर्जी में सब कुछ आ रहा है, जहाँ तक आपकी लव लाइफ को लेके कि ये इंसान को डिसीज़न कोल्ड हुआ पड़ा जैसे एक इमोशंस हैं लेकिन कोल्ड है मतलब वो बाहर नहीं आ रहे। अगर प्यार है तो वो इंसान आपको सामने से वो चीज़ रियलाइज़ नहीं हो रही कि हाँ भाई ये अगर प्यार है तो प्यार दिख क्यों नहीं रहा। यहाँ गणेश जी बने आए हैं, देखो। जय गणपति गणेश। देखो, यहाँ पे हो सकता है कोई ऐसा इंसान है जो बहुत ज़्यादा गणेश जी को मानता हो, या फिर ये मुझे ये इंडिकेट कर रहा है कि आपके जीवन की जो जो भी प्रॉब्लम में आप सफ़र कर रहे हैं, अगर कोई प्रॉब्लम है, हेल्थ इश्यूज़ हैं, तो वो ठीक हो सकते हैं। आपके लिए रेमेडी है, आप जो है पांच लड्डू गणेश जी के मंदिर में चढ़ा दें, उनके आगे रखें और प्रेयर करें तो आपकी वो प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। कोई भी प्रॉब्लम है, चाहे वो लव लाइफ को लेके है, चाहे वो करियर को लेके है, चाहे वो किसी भी, चाहे हेल्थ इश्यूज़ ही है, ठीक है। पाँच पाँच लड्डू बूंदी वाले जो होते हैं वो आप मंदिर में उनके आगे रखें, गणेश जी के आगे, और अपनी प्रॉब्लम बोलें और घर आ जाएं, आपकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगी। और बताएं भगवान जी क्या मैसेज आप मुझे देना चाह रहे हैं मेरे व्यूवर्स के लिए। ओके, देखिए, जो अगर लव लाइफ को हम देखें तो यहाँ पे नेक्स्ट एक्शन अगर मैं इस इंसान का देखूँ तो मुझे प्लीज़ डिवाइन मुझे गाइड करें, मेरे व्यूअर्स जो है नेक्स्ट पैशनेट बहुत हो रहा है ये इंसान आपके लिए। देखो चाहे दिखा कुछ भी रहा है, लेकिन ये इंसान आपके लिए मतलब जैसे होता है ना कि फिज़िकली भी आपकी तरफ काफ़ी पुल महसूस हो रहा है उसको, या वैसे इमोशनली भी, इमोशनली भी उसको ऐसा लगता है कि जैसे वो आपके बिना अधूरा है, इस टाइप से वाली फीलिंग। मतलब ये इंसान आपके साथ एक कंपैटिबल फील करता है, ये आपका डिवाइन कनेक्शन है, लेकिन अभी थोड़ा स्लो है। जैसे मैं बता रही हूँ ना कि कनेक्शन जो है स्लो हुआ पड़ा है, अगर कांटेक्ट है भी। ओके जी, जितने मैसेज मिलने थे मिल गए। अब मेरा हाथ जलने लगा तो मैंने इसको, चलिए और देखते हैं, tarot से भी देखते हैं क्या आता है। प्लीज़ डिवाइन हमें गाइड कीजिए। पहले लव लाइफ का अलग देखेंगे, करियर लाइफ का अलग देखेंगे। प्लीज़ डिवाइन हमें बताएं मेरे कलेक्टिव्स के लिए कि उनकी जो है लव लाइफ के लिए आप क्या मैसेज देना चाह रहे हैं करंटली। करंटली प्लीज़ डिवाइन बताएं मेरे व्यूअर्स की लव लाइफ के लिए, कार्ड दें। The world का कार्ड देखिए, हो सकता है कि आप लोगों के बीच, जैसा कि यहाँ पे कैंडल वैक्स में भी यही आया कि इमोशंस हैं लेकिन कोल्ड हो गए हैं, ठीक है? या फिर एक जैसे क्लोज ऑफ, जैसे कहते हैं ना कि एक इंसान जो है एक रिश्ते में है ना, तो वहाँ पे आपको कोई क्लोज़र मिला है, ठीक है? मतलब जैसे सामने वाला ये भी नहीं दिखा रहा कि हाँ भाई मैं जो है, मतलब एक जैसे कहते हैं ना एक मिस्टीरियस सी सिचुएशन बनी हुई है। जैसे नो कांटेक्ट में होते हुए भी आप लोग नो कांटेक्ट में हैं या फिर नो कांटेक्ट में ही हैं, जहाँ पे एक वक्त का इंतज़ार किया जा रहा है कि कब जो है चीज़ें अकॉर्डिंग हों, ठीक ठाक हों, जो भी रिश्ते में जो दूरियां आ गई हैं कहीं ना कहीं, ठीक है? क्योंकि एक्चुअली क्या है, देखो पैशन पूरा है, प्यार है, पैशन है, आपके पार्टनर को आपकी तरफ अट्रैक्शन हो रहा है, आप एक दूसरे को जैसे एक जैसे सोल क्रेविंग एक तरह से, मतलब जैसे मुंह से अगर ये इंसान ये कह रहा है कि मुझे आपको नहीं मिलना है या बस अब रिश्ता ख़त्म हो गया, अब यही था, अब ये है वो है, कुछ के केसेस में ऐसे उनके पार्टनर ने बोल दिया या उन्होंने अपने पार्टनर को बोल दिया, लेकिन अभी भी जैसे कहते हैं ना कि अभी भी वो बाकी है, वो चीज़ है कि ये रिश्ता ख़त्म नहीं हुआ है। वर्ल्ड का कार्ड आके मुझे ये बता रहा, चाहे दूरी आई है, ठीक है। नेक्स्ट कार्ड हमें मिला है फाइव ऑफ स्वॉर्ड। देखिए कहीं ना कहीं आप दोनों एक दूसरे को गलत ठहरा रहे हैं, आप या आपका पार्टनर। कुछ ना कुछ यहाँ पे किसी तीसरे इंसान ने, या तो आपको जैसे आप देखो अब इतने लोग देखते हैं तो सबका अलग अलग होगा, जैसे किसी ने आपको आपके पार्टनर के खिलाफ कुछ ऐसा बताया है, या फिर कुछ लोग हैं ऐसे पर्टिकुलर जो नहीं चाहते कि आप लोग जो हैं मतलब खुश नहीं है, कुछ लोग ऐसे कि इस रिश्ते से खुश नहीं है, ठीक है जी। और बताइए भगवान जी, लव लाइफ के लिए अभी मैं देख रही हूँ the emperor. देखिए इस इंसान को ये हर्मिट मोड में चला गया आपका पार्टनर। इसको ये लगता है कि मुझे जो है, मुझे इस पचड़े में नहीं पड़ना है, मतलब मुझे ये चीज़ें ऐसे नहीं करना है, मुझे ऐसे नहीं करना है। मतलब ये ये इंसान अपनी फीलिंग को पीछे करके, जैसे कहते हैं ना कि दिल क्या कह रहा है उसको पीछे करके ये इंसान अपने दिमाग की सुन रहा है। जो भी आपका पार्टनर है, शी है या ही में मत जाना, मैं अपने कहते हैं ना था या थी पे मत जाना, आप अपने हिसाब से लेना कि मैं जो आपका पार्टनर है, चाहे ही है चाहे शी है, वो इंसान जो है या तो इसके अंदर जो है बहुत ज़्यादा फिर से प्राउड है। एक इसको प्राउड, ऐसा प्राउड नहीं है कि भाई जैसे वो किसी भी छोटी सी चीज़ का प्राउड, इसको प्राउड है कि इसने बहुत कुछ अपनी लाइफ में स्ट्रगल करी है। इसको ये है कि मैं अकेला रह के भी जी सकता हूँ या जी सकती हूँ, मुझे किसी की ज़रूरत नहीं है। तो ऐसा एक हर्मिट मोड, मैंने बोला ना का, कार्ड यहाँ पे एम्परर का आया है, लेकिन मुझे हर्मिट का कार्ड दिख रहा है कि एक इंसान जो है उसको लगता है कि अब मेरे लिए ये चीज़ कोई प्रायोरिटी पे नहीं है। एक इंसान ने अपने, यहाँ पे मैंने बोला कैंडल जैसे जिस हिसाब से कैंडल जो है गिर रही थी उस हिसाब से ही लग रहा है कि यहाँ पे अगर इमोशंस हैं तो इमोशंस को पीछे किया जा रहा है, उनको एक जैसे कोल्ड कोल्ड इमोशंस हुए पड़े हैं, ठीक है। कि एक इंसान खुद को रोक रहा है अपने सरकमस्टांसेस के चलते कि उसको जो है ये नो कांटेक्ट भगवान पे छोड़ना है कि अगर नो कांटेक्ट है तो भी ठीक है, अगर कांटेक्ट है तो भी ठीक है, अगर लेस कांटेक्ट है तो भी ठीक है, क्योंकि इस इंसान का ध्यान कहीं और है। देखो ना आप यहाँ अगर आप ध्यान से देख पा रहे हैं, ये देखो मैं आपको दिखाती हूँ, आप ये एम्परर के कार्ड को अगर ध्यान से देख पा रहे हैं, ये इंसान इस साइड की तरफ कहीं देख रहा है, ठीक है। तो इस इंसान की जो प्रायोरिटी, इस इंसान का जो ध्यान है वो कहीं और है। अभी ये इस रिश्ते को अगर हम देखें तो ये कोल्ड हो रखा है, इस, इसने अपने इमोशंस जो हैं जमा दिए हैं कि अभी तुम्हारा कोई काम नहीं है, ठीक है। अगर इसकी फीलिंग्स है इसके अंदर तो वो फीलिंग्स भी दबा दबा ली हैं अगर आप अपने पार्टनर की, तो इसने ये नो कॉन्टैक्ट को अभी ये खुद ही ख़त्म नहीं करना चाह रहा। अगर नो कॉन्टैक्ट, अगर लेस कॉन्टैक्ट भी है तो भी देखिए फोर ऑफ पेंटिकल्स जो है रिवर्स आया यहाँ पे। तो यहाँ पे आप लोग जैसा कि मैंने मैंने बोला कि किस यहाँ पे भी मुझे फोर फोर ऑफ पेंटिकल्स ही दिखा था, तो फोर ऑफ पेंटिकल्स यहाँ रिवर्स है। रिवर्स मतलब कह, कहने का मतलब आप कहीं ना कहीं जो है आप उस डर से, उस खौफ से परेशान हैं, जहाँ पे आप या तो आप अपने पार्टनर के लिए महसूस करें, लेकिन हम आपके पार्टनर की एनर्जी देख रहे हैं तो वो इंसान को इस एनर्जी से बाहर निकलना है, खोने के डर से बाहर निकलना है। तो ऐसी सिचुएशन, तभी मैंने बोला ना, आप अगर आपके आसपास कोई सी या चलो सब सारों के आसपास सी नहीं हो सकता, अगर आप मान लो कोई ग्रीनरी है, कोई पार्क है, तो आप वहाँ पे मेडिटेशन करें, उसको देखें ग्रीनरी को, थोड़ा आप उस चीज़ को ना, उससे आप हील होंगे, ठीक है। नेक्स्ट दो कार्ड मुझे मिले हैं, एक टू ऑफ कप्स का और टेन ऑफ स्वॉर्ड का। तो यहाँ मैंने बोला था जैसे किसी का हेल्थ इश्यूज़ है, जहाँ पे वो इंसान जो है उसको लग रहा है कि अब जो है ज़िंदगी ख़त्म है, या फिर जैसे होता ना एक टॉलरेंस पावर कहीं ना कहीं जवाब देती है, तो वो चीज़ है, ठीक है। अब देखो अगर मैं आपके पार्टनर की बात करूँ यहाँ लव लाइफ में, तो ये इंसान को पता है कि डिवाइन इन्फिनिटी, क्योंकि इन्फिनिटी का प्रॉपर बिल्कुल कैंडल वैक्स में बना था कि इस इंसान को पता है कि ये ना होने को ख़त्म होने वाला रिश्ता है, ये हमारा ऐसा बॉन्ड है जो कभी नहीं ख़त्म होने वाला है, हमें भगवान ने मिलाया है। लेकिन चाहे अभी दूरी है, चाहे नो कॉन्टैक्ट है, चाहे लेस कॉन्टैक्ट है, यहाँ पे ना कुछ लोगों के केसेस में इस चीज़ का भी दुख है। हो सकता है एक व्यक्ति, चाहे आप हो चाहे आपका पार्टनर है, उसने जो है बिल्कुल क्लोज़र दे दिया सामने वाले को कि अब ये रिश्ता आगे नहीं चल सकता, तो इस वजह से भी आपका पार्टनर जो है हो सकता है बहुत ज़्यादा दुखी है, या आप दुखी हैं, आपको अगर क्लोज़र मिला है तो ठीक है, मतलब पूरी तरह से क्लोज़र नहीं, क्योंकि यहाँ कोल्ड मैंने बोला ना कि एक इमोशंस हैं तो वो सामने वाला दिखाने को राजी नहीं है, क्योंकि वो उसको लगता ही नहीं है कि ये ज़रूरी है, ठीक है। तो इस टाइप की सिचुएशन आपकी लव लाइफ में मैं देख रही हूँ, ठीक है। और अगर हेल्थ का भी मैंने यहाँ पे मुझे मिल गया मैसेज कि हेल्थ, हेल्थ की भी प्रॉब्लम है, किसी को इनसिक्योरिटी हो रही है अपनी हेल्थ को लेके। चलिए अब हम करियर के लिए देखते हैं। भगवान जी बताइए मेरे व्यूअर्स के लिए करियर में क्या चीज़ आ रही है। नहीं सॉरी, पहले मुझे ये बताएँ कि आ, मेरे व्यूअर्स के जो पार्टनर है लव लाइफ में, उनका next action, next action of my viewers partner, please divine बताएँ क्या होगा नेक्स्ट एक्शन। ओके देखिए ये इंसान, देखो वही कार्ड बार बार वही चीज़ बोल रहे हैं कि ये इंसान के अंदर अगर इमोशंस हैं, देखो पेज का कप आया, इस इंसान को लगता है कि यहाँ जो है इमोशनल होना या अपने भाव दिखाना, हो सकता है आप कुछ कोई ऐसे सर्कमस्टांसेस है आपके पार्टनर के, वो चाह के भी आपको जो है कोई स्टेबिलिटी या एक तरह से जैसे एक स्टेबल कोई बात कह देना कि मैं ये कर सकता हूँ या ये मैं इतना निभा सकता हूँ या मैं इतना जो है अपने आप को तो हंड्रेड परसेंट दे सकता हूँ या फिफ्टी परसेंट दे सकता हूँ, तो ये इंसान वो चीज़ मतलब एक तरह से सोच ही नहीं पा रहा, उस, उस सिचुएशन उस कंडीशन में ही नहीं है ये इंसान। तो इसको लगता है कि इमोशंस तो हैं, इसको, इसके दिल में आपके लिए प्यार है, लेकिन उस चीज़ को मानने को तैयार नहीं है इस करंट टाइम में। ये इंसान उसको रियलाइज़ करने को तैयार नहीं है, ये आपको जेस्चर शो करने को तैयार नहीं है। मतलब एक कोल्ड ऑफ जैसे कहते हैं नहीं, एक मतलब अभी ये इंसान ये भी नहीं सोच पा रहा, चाहे खुद भी, क्योंकि यहाँ मुझे लग रहा है कि आपका पार्टनर अनहील्ड, जैसे अनहील्ड वाली जो होता है ना कि एक इंसान को हीलिंग की ज़रूरत है। हो सकता है कुछ टाइम से, जैसे यहाँ पे फिजिकल इशू का निकल के आया, हो सकता है आप या आपका पार्टनर कुछ टाइम से फिजिकल इशू से निकल रहे थे, तो उस वजह से भी कई बार इंसान को लगता है कि ये भी कोई, ये क्या चीज़ है, कुछ नहीं है प्यार पूरी, ये वो, जैसे इस टाइप की सिचुएशन आई हुई है, ठीक है जी। तो नेक्स्ट एक्शन अगर हम देखें तो page of cups, page of cups मुझे ये दिखाता है कि एक्शन जो है इस इंसान का भी कोई नज़र नहीं आ रहा है, क्योंकि ये कहीं ना कहीं खुद ही उस चीज़ को दबा रहा है, अपने इमोशंस, अपनी फीलिंग, अपने जेस्चर। चलिए अब भगवान जी बताइए करियर लाइफ के लिए, करियर से रिलेटेड बताएँ मेरे व्यूअर्स के लिए। रीडिंग ज़्यादा लंबी तो नहीं हो रही? नहीं, ठीक है, प्लीज़ डिवाइन बताएं। ओके चलिए ये भी आ रहा है, इसको भी ले लेते हैं। ओके ओके ओके, ओके जी, देखिए यहाँ पे मैं आपको आपको कुछ मिलने वाला है। जैसे आपको डिवाइन ने आपके लिए कुछ रिवार्ड आपके लिए रखा है। ये कोई प्रमोशन हो सकती है, ये फाइनेंशियली कुछ भी ऐसी चीज़ जिसको आप इतनी प्रायोरिटी पे नहीं ले रहे थे, कहीं ना कहीं आपको लग रहा था कि आपको ये स्टेबल तौर पे ये चीज़ मिलेगी भी या नहीं मिलेगी, लेकिन कहीं ना कहीं वो आपके मन में एक दबी हुई इच्छा थी कोई चीज़, ठीक है, करियर से रिलेटेड, चाहे वो कोई पोस्ट थी, चाहे वो कोई अथॉरिटिव सीट थी, चाहे वो कोई जैसे एक इंसान का टारगेट होता है ना, मुझे इतना चाहिए, मुझे इतना कमाना है या मुझे इतना अचीव करना है, तो वो चीज़ जिसको आप एक तरह से अब लाइट ले चुके थे कि पता नहीं अब होगा भी या नहीं होगा, तो वो चीज़ आपकी लाइफ में कंप्लीट होती मुझे नज़र आ रही है। आपको एक, जैसे आप वहाँ पे विनर हो सकते हैं, एक आपका जो कोई सपना, कोई ड्रीम जो है पूरा हो सकता है, जो आपने करियर पॉइंट ऑफ व्यू से देखा हुआ है, चाहे वो कुछ भी हो। अब आप देखें क्या चीज़ है वो, ठीक है। तो वहाँ पे एक कंप्लीशन मिलती हुई मुझे नज़र आ रही है, एक मूवमेंट आती हुई, ठीक है जी। क्योंकि ये ये जो आपको मिला है, जो भी ये चीज़ मिली है, मैंने कहा ना आप उम्मीद खो चुके थे, आप उम्मीद खो चुके थे उस चीज़, आप उस उस चीज़ को जैसे कहते हैं ना कि आ, आ, वो एक कहानी है जिसमें लोमड़ी कहती है अंगूर खट्टे हैं, क्योंकि उसका हाथ ही नहीं पहुंचता। तो आप कोई ऐसी डिज़ायर थी जहाँ पे आप आपको लग रहा था कि अब वो चीज़ हमें मुझे पता नहीं मिलेगी या नहीं मिलेगी, तो आप उसको प्रायोरिटी पे भी नहीं ले रहे थे, तो वो चीज़ एक रिवार्ड के रूप में कह लो डिवाइन आपको देगी, ठीक है। तो करियर लाइफ में और बॉटम में क्या आया है, ten of sword. Ten of sword बार बार आ रहा है, तो कुछ चीज़ ख़त्म हो रहा है यहाँ पे, या तो आपका पेन ख़त्म हो रहा है या आपका स्ट्रगल ख़त्म हो रहा है। हो सकता है आपने अपनी लाइफ में बहुत स्ट्रगल किया है तो आपका स्ट्रगल ख़त्म हो रहा है, या आपकी कोई जगलिंग ख़त्म हो रही है। Two of cups, physical issue से अगर आप डील, कुछ लोगों के केसेस में फिजिकल इशू है, कुछ लोगों के केसेस में यहाँ केस चल रहा है उन पर कोई, जैसे कोई भी किसी चीज़ को भी लेके, और आप चाहते हैं वहाँ क्लियर मतलब एक आपको जस्टिस मिले तो आपको जस्टिस मिलेगा, क्योंकि साथ में ही नाइन ऑफ कप्स है, जहाँ पे आप जो है कभी क्या सोच रहे हैं, कभी क्या सोच रहे हैं, और यहाँ पे एक जैसे बहुत होता है ना कि एक इंसान के अब अब तंग आ चुके हैं, अब बहुत हो चुका है, अब बहुत हो चुका है, अब ये चीज़ें ख़त्म, जगलिंग ख़त्म हो जानी चाहिए, ये एक डिसीज़न का आप वेट कर रहे हैं, या फिर कोई किसी दुख के ख़त्म होने का वेट, जैसे कि अब बहुत हो चुका है, अब बहुत हो चुका है, ऐसे।
ओके व्यूअर्स, ये थी आप लोगों की रीडिंग, जो भी मुझे नज़र आया मैंने आपको बता दिया है यहाँ पे। अगर आपको इन दिनों अपने पार्टनर पर डाउट हो रहा है कि इसके जेस्चर को शो कर देख के, तो आप वो डाउट ना करें, क्योंकि प्यार यहाँ पे इक्वली है, ठीक है। कई बार क्या होता है, अकॉर्डिंग टू हमारी सिचुएशन कुछ चीज़ें हमारी प्रायोरिटी पे नहीं है, इसलिए इस वजह से वो साइड पे हो जाती है, ठीक है। तो ओके व्यूअर्स, तो कई बार टाइम को थोड़ा टाइम दें चीज़ें ठीक होने के लिए, ठीक है। बहुत ज़्यादा जो है एनजाइटी टेंशन ना लें। एक कार्ड और लूँगी बस गाइडेंस के लिए, डेथ। तो अगर आपको इस तरह का नज़र आ रहा है कि चीज़ें जो हैं ख़त्म हो रही हैं, लेकिन साथ ही आप एक चीज़ ये देखें कि ख़त्म होना किसी चीज़ की शुरुआत भी बता, ख़त्म होना किसी चीज़ की शुरुआत को भी बताता है, ठीक है। देखो अभी वहाँ से क्रैकर्स की आवाज़ आई है, तो ये एक इंडिकेशन है कि आपकी लाइफ में कुछ न्यू स्टार्ट हो रहा है, कुछ ऐसा आ रहा है जो शायद आपको मुश्किल से मिला है, जिसकी आप कहीं ना कहीं उम्मीद भी खो चुके थे अपनी लाइफ में, या आपसे आपके करियर से रिलेटेड मुझे नज़र आ रहा है, या चलो कोई भी लाइफ अगर आप मान लो, देखो यहाँ पे मुझे एक सिग्निफिकेंट ये मैसेज मिला है कि कुछ लोगों के घर में किसी की डेथ हुई है स्पेशली। देखो मुझे मिला है मैसेज तो मुझे बोलना पड़ेगा, किसी की डेथ हुई है जहाँ पे ये इंसान, मतलब जो भी है ये इंसान काफ़ी टाइम से, जैसे कहते हैं ना सर्वाइवल मोड पे, जैसे होता है ना कि एक इंसान मतलब अब ज़िंदगी में था लेकिन मर तो शायद काफ़ी टाइम का, मतलब काफ़ी जैसे वो क्रूशियल स्टेज से डेथ हुई है, मतलब जैसे कुछ सफ़र किया है, कुछ बीमारी या कुछ इस टाइप से, ये मुझे मैसेज मिल रहा है। तो देखो आना जाना तो इस दुनिया में लगा रहता है, क्योंकि ये एक, यही एक सच्चाई है दुनिया में, और कुछ चीज़ फिक्स है या नहीं, लेकिन ये फिक्स है कि जो दुनिया में आया है उसने जाना है। तो उसके लिए आप अपने मन को अगर बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा होता है ना कई बार कोई किसी चीज़ के जाने से इंसान बहुत ज़्यादा दुखी हो जाता है, क्योंकि यहाँ टेन ऑफ स्वॉर्ड मुझे एक बार नहीं चार बार मिला है। यहाँ पे कैंडल जिस हिसाब से वैक्स गिर रही थी, जैसे कुछ किसी दुख से, किसी आ, आपके वूंड से, कोई पास्ट का वूंड हो सकता है, कोई दुख हो सकता है, मतलब एक इंस-, आप उससे बाहर नहीं आ पा रहे हैं, इस टाइप की सिचुएशन मुझे फील हुई है। तो ऐसा नहीं है किसी के साथ कुछ ख़त्म नहीं होता। चलो ये तो हो गया। अब नेक्स्ट कार्ड हमें थ्री ऑफ पेंटिकल्स मिला है। थ्री ऑफ पेंटिकल्स एक कार्ड है जो गाइडेंस आपको ये दे रहा है कि आपकी लाइफ में सबसे पहले तो एक, एक आपको एक साथ मिलने वाला है किसी का, अगर आप करियर पॉइंट ऑफ व्यू से सोच रहे हैं वहाँ पे भी, अगर आप अपनी लव लाइफ के लिए सोच रहे हैं तो वहाँ पे, या फिर आप कोई फिजिकली इशू से है तो वहाँ पे भी आपको लगेगा कि कोई बहुत ज़्यादा आपकी केयर कर रहा है, जहाँ पे आपको लग रहा है कि आपका दुख अगर उस तरह कम नहीं हो पा रहा लेकिन उस तरह कम हो रहा है, ठीक है। तो आपको कोई, आपको किसी का साथ मिल सकता है, ठीक है। अगर आप चाह रहे हैं कि आपकी लाइफ में कोई न्यू पार्टनर आए, कुछ लोगों के केसेस में ऐसा भी तो होता है ना कि वो किसी का इंतज़ार कर रहे हैं कि उनकी लाइफ में कोई आए जो उनको एक, देखो यहाँ तीन पेंटिकल हैं, मतलब दो तो आप ऑलरेडी हो ही, तो कोई ऐसा आए जो इस रिश्ते को जोड़ दे। या फिर हो सकता है ये कार्ड मुझे ये भी बता रहा है कि आप अपने रिश्ते से के रिगार्डिंग या फिर अपनी किसी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग आप किसी मेंटोर, किसी बूझे पंडित, किसी मौलवी या किसी को भी जिसको भी आप मानते हैं या जिसके पास भी जाते हैं, कोई एस्ट्रोलॉजर, कोई tarot रीडर, या उससे कोई सलाह ले रहे हैं या आप चाहते हैं कि आपको लेना है, क्योंकि यहाँ पे बड़ी इस टाइप की सिचुएशन आई है जहाँ पे एक इंसान जो है, मतलब दुखी भी नहीं मैं कह सकती, लेकिन एक आपके आगे एक लग रहा है कि पता नहीं आगे क्या होगा, ठीक है, इस टाइप की इनसिक्योरिटी। तो ओके व्यूअर्स, ये थी आप लोगों की रीडिंग। ऑल दी बेस्ट. एक बार जाते जाते एक बार मैं ये एंजल के डेक से कि एंजल क्या बोल रहे हैं, और ये मेजर अरकाना से, प्लीज़ डिवाइन एंजल की गाइडेंस दे। ओके एंजल हमारे फटाफट बता देते हैं। देखो एम्प्रेस का कार्ड रिवर्स आया, उसका मतलब क्या है कि कुछ चीज़ें डिले हैं, जहाँ पे भी आपने इन्वेस्ट करा है, चाहे वो आपके इमोशंस हैं, तो ऐसा नहीं है कि वो चीज़ गलत है या वो चीज़ वर्दी वर्दी नहीं है, ऐसा नहीं है, लेकिन वो चीज़ कुछ टाइम के लिए डिले है। ये कार्ड हमें ये बता रहा है, एम्प्रेस का कार्ड। मतलब चाहे लव लाइफ में देखें, चाहे एक एक क्लोज ऑफ आया हुआ, एक जैसे कहते हैं ना, एक ऐसा टाइम आया हुआ है जहाँ पे आपको लग रहा है एक हैंग्ड मैन की तरह कि चीज़ें जो हैं कुछ समय के लिए रुकी हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो चीज़ आपको मिलेगी नहीं, ठीक है। तो वेट एंड वॉच, यही कह रहा है card. Okay viewers, take care, bye.